शिम्मला से खबर के बिज़ुपी विधायक राकेशे जमवाल का बड़ा बियान सुकु सरकार के एक साल के कारेकाल पर उन्होंने सवाल उठाए के सरकार का एक साल काले अध्याई के रूप में जाना चाहेगा एक साल से हिमाचल में विकास की काम ठप पड़े है हिमाचल परदेश की वर्तमान की कॉंग्रेस की सुखविंदर सुखुजी की सरकार का एक वरस का कारेकाल 11 दिसंबर को पूरा हो रहा है और इस एक वरस के कारेकाल में जो हिमाचल परदेश में गटित हुआ है हिमाचल के इतिहास में आए तक ऐसा कभी नहीं हुआ जोटे वाई दे करके जोटी गरंटिया दे कर सत्ता में ये कॉंग्रेस की सरकार इन्होंने दस गरंटिया दे कर लोगों से जोट बोला और कहा के दिसंबर में सरकार बनेगी जनबरी में हर महिला के खाते में पंदरा सो रप्या दिसंबर में एक लाख युवाओं को पहली केवनिट में नौक्रियम सेंक्सिन कर देंगे उसके बाद कहा के किसानों से दो रपे किलो गोबर, सौर पे लेटर दूद खरिदा जाएगा और तीन सो यूनिट बिजली फ्री दी जाएगी इस प्रकार के जूठे वाइदे करके सत्ता में आगे आज एक वर्स का कारेकाल पूरा होने को आया एक वी गरंटी जो है नोने पूरी नहीं की और उसके बाद पूरव की भारती जनता पारटी की जहराम जी की सरकार के समय में एक वी तिय वर्स के अंतरगत खोलेके सारे संथान सारे कारले एक हजार से ज़्याद ऐसे संथान डेनोटीफाई कर दिये उसके साथ हीमाचल में कानून विवस्था की जो स्थिती है हीमाचल में ऐसी ऐसी घटना होगी निर्मम भत्या होगी जिनकी हम कभी कलपना भी नहीं करें